दोस्तों, बीसीसीआई ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट 2023-2024 को जारी कर दिया है, जिसमें बहुत सारे खिलाड़ियों को जगह मिली है, लेकिन ishan kishan और shreyas iyer को बाहर कर दिया गया है। इसके पीछे की वजह क्या है और कौन से ग्रेड में कौन सा खिलाड़ी है, इस पूरे मामले पर बात करते हैं। आप देखना शुरू कर चुके हैं Vicky Cricky, मैं हूं विकास गौड़। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। दोस्तों, बीसीसीआई ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट 2023-24 से ishan kishan और shreyas iyer को बाहर कर दिया है, क्योंकि इन्होंने बीसीसीआई की बातों को अनदेखा किया था। इन खिलाड़ियों ने रणजी ट्रॉफी नहीं खेली थी और ये खिलाड़ी टीम से भी बाहर थे। यही कारण है कि उनको बाहर किया गया है, लेकिन रीजन यहाँ पर कोई नहीं दिया गया है। जो बीसीसीआई ने प्रेस रिलीज जारी करी है उसमें कोई भी किसी भी खिलाड़ी को लेकर ये नहीं बताया गया कि उनको किस कारण से सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से निकाला गया है। हालांकि उसमें ये मेंशन है कि उनको रिकमेंडेशन, मतलब जो सेलेक्टर्स की कमेटी है उन्होंने रिकमेंड नहीं किया है कि वे किसी भी ग्रेड में शामिल हों। बीसीसीआई ने कुल चार ग्रेड में खिलाड़ियों को बांटा है, जिसमें ए प्लस, ए, बी और सी है। ए प्लस कैटेगरी में चार खिलाड़ी हैं, ए में छह खिलाड़ी हैं, बी ग्रेड में आपको पांच खिलाड़ी नजर आएंगे और सी ग्रेड में कुल पंद्रह खिलाड़ियों को शामिल किया गया है। कुछ और भी खिलाड़ी हैं जो कि कॉन्ट्रैक्ट पर रहेंगे और उनको जब भी कहा जाएगा तो रणजी खेलनी होगी, घरेलू क्रिकेट खेलनी होगी। तो उसी पर मैं बात करने जा रहा हूं और आपको बताने जा रहा हूं कि किस ग्रेड में कितना पैसा मिलेगा और कौन से खिलाड़ी कहां जगह मिली है उनको। तो सबसे पहले बात करते हैं Grade A+ की, जहां पर आपको सात करोड़ रुपए मिलते हैं और उसमें Rohit Sharma, Virat Kohli, Jasprit Bumrah और Ravindra Jadeja हैं। ये खिलाड़ी लगातार तीनों फॉर्मेट में खेलते हैं और इसी वजह से इन खिलाड़ियों को ए प्लस कैटेगरी में रखा गया है। Grade A में छह खिलाड़ी हैं जिनको सालाना पांच करोड़ रुपए मिलने वाले हैं। उन खिलाड़ियों में R Ashwin, Mohd. Shami, Mohd. Siraj, KL Rahul, Shubman Gill और Hardik Pandya को जगह मिली है। वहीं बी ग्रेड में कुल पांच खिलाड़ी हैं जिनको सालाना तीन करोड़ रुपए मिलने वाले हैं। इनमें Surya Kumar Yadav, Rishabh Pant, Kuldeep Yadav, Axar Patel और यशस्वी जायसवाल हैं। वहीं ग्रेड सी में कुल पंद्रह खिलाड़ी हैं जिनको एक करोड़ रुपए सालाना मिलने वाले हैं। उनमें Rinku Singh, Tilak Verma, Ruturaj Gaekwad, Shardul Thakur, Shivam Dube, Ravi Bishnoi, Jitesh Sharma, Washington Sundar, Mukesh Kumar, Sanju Samson, Arshdeep, KS Bharat, Prasidh Krishna, Avesh Khan और Rajat Patidar. इन सभी खिलाड़ियों को, कुल तीस खिलाड़ियों को इस पूरे कॉन्ट्रैक्ट में जगह मिली है। वहीं बीसीसीआई ने यह भी जानकारी दी है कि सरफराज खान और ध्रुव जुरेल को भी अगर वे पांचवा टेस्ट खेलते हैं तो उनको सीधे ग्रेड सी में रखा जाएगा, क्योंकि बीसीसीआई का एक क्राइटेरिया है कि अगर किसी ने तीन टेस्ट, आठ वनडे इंटरनेशनल और दस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मिनिमम खेले हैं तो उनको ग्रेड सी में कम से कम रखा जाता है। और ये जो सालाना कॉन्ट्रैक्ट होता है ये एक अक्टूबर से और तीस सितंबर तक होता है। तो ये जो है वो एक अक्टूबर 2023 से तीस अक्टूबर तीस सितंबर 2024 तक का है, इसीलिए इसको 2023-24 कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। सिलेक्शन कमेटी ने कुछ फास्ट बॉलर्स का नाम भी रिकमेंड किया है जिनको कि कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा। हालांकि इसमें किसी में जगह नहीं मिली है, लेकिन ये खिलाड़ी हमेशा टीम के लिए तैयार रहेंगे। इनको कुछ अमाउंट दिया जाएगा लेकिन कोई फिक्स अमाउंट नहीं है। तरह से सिलेक्शन के लिए ये ज़्यादा प्रेफर किए जाएंगे और ज़्यादा क्रिकेट खेलते हुए नजर आएंगे। उन फास्ट बॉलर्स हैं इसमें इसमें है आकाशदीप, विजय कुमार, विशाख, उमरान मलिक, यश दयाल और विदवत कवेरप्पा। ये सब आ, कुछ पांच बॉलर हैं जिनको इस फास्ट बॉलिंग यूनिट के तौर पर देखा जा रहा है। बीसीसीआई ने एक वार्निंग एक तरह से स्पष्ट कर दिया है, एक शर्त रख दी है कि ये खिलाड़ी अगर इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेलेंगे तो उनको डोमेस्टिक क्रिकेट में पार्टिसिपेट करना होगा, खासकर रणजी ट्रॉफी में। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी इस पूरे सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की। दोस्तों आपकी इस पर क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और आपका कौन सा खिलाड़ी चाहता है जो इस टीम में नहीं है या फिर उसको अच्छा ग्रेड मिलना चाहिए था। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले एक और वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।